Hi friends, welcome back to Exim Guide once again. दोस्तों, बहुत सारे आपने वीडियो देखे होंगे जिसमें आपको ये कहा जाता है कि आप एक बार container खरीदिए और महीने में लाखों रुपए आप एज अ रेंट अर्न करिए। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या है container का बिजनेस मॉडल, container की प्राइस क्या होती है, container के बिजनेस आप कौन कौन से माध्यम से कर सकते हैं, प्रॉफिट कितना है और दो हज़ार चौबीस में container का बिजनेस लुक्रेटिव है या नहीं है, आइए जानते हैं इस वीडियो में। दोस्तों, अगर हम container business की बात करें तो container का बिजनेस मेनली तीन होता है। First container renting, second container leasing and third container buying और सेलिंग। इसके अलावा कुछ वैल्यू एडेड सर्विसेज होते हैं जैसे container मॉडिफिकेशन, स्टोरेज और ट्रांसपोर्ट सर्विसेज। तो इनमें से आप कोई भी बिजनेस कर सकते हैं और प्रॉफिट कमा सकते हैं। लेकिन मेनली अगर हम बात करें container renting, तो रेंटिंग यहाँ पे शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के लिए होता है। Leasing certain period of time के लिए यहाँ पे container को लीज पे दिया जाता है और बाइंग सेलिंग आप कर सकते हैं यूज्ड या न्यू container को बेच के या खरीद के, जो भी पोटेंशियल बायर होगा। इसके अलावा जो ट्रांसपोर्ट की सर्विसेज होती हैं, अगर आप container ऑनर हैं तो आप जो शिपर हैं उनको या दूसरे फ्रेट फॉरवर्डर हैं उनको as a N B O C C आप सर्विस भी ऑफर कर सकते हैं। तो एक ये भी अच्छा बिजनेस मॉडल होता है। इसके अलावा स्टोरेज के लिए आप container दे सकते हैं। जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं, जो प्रोजेक्ट वर्क होते हैं, वहां container को स्टोरेज के रूप में यूज किया जाता है जब तक उनका काम चलता है। तो आपको सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम के लिए वहां पे स्टोरेज के लिए आप देते हैं container को, वहां पे आपको अच्छा खासा रेंट मिल जाता है। container का भी बिजनेस सेम है, जैसे अगर आपके पास गाड़ी है तो आप उसको किराए पे कुछ दिन के लिए, कुछ महीनों के लिए किसी को दे देते हैं, तो उससे आपको उसका रेंट मिल जाता है। अगर यहाँ पे हम की प्लेयर की बात करें, किससे किससे आपको काम पड़ सकता है, तो यहाँ पे सबसे पहले container मैन्युफैक्चरर होते हैं जिनसे आपको container खरीदना पड़ सकता है। दूसरा यहाँ पे शिपिंग लाइन होती है जिनको आप container लीज पे या रेंट पे दे सकते हैं। कई बार वो container सेल भी करते हैं जब उनका container यूज हो जाता है। इसके अलावा डिपोट होते हैं जहाँ पे container रखा जाता है, तो वो भी कई बार आपको container बेचते हैं, खरीदते हैं। इसके अलावा आपको container की स्टोरेज प्रोवाइड करते हैं। इसके अलावा यहाँ पे फ्रेट फॉरवर्डर होते हैं जिनको आप container rent पे दे सकते हो। लॉजिस्टिक कंपनियां होती हैं, कंस्ट्रक्शन साइट होती हैं या गवर्नमेंट के कुछ प्रोजेक्ट होते हैं। ये सारे की प्लेयर हैं जिनके साथ आपको काम करना पड़ सकता है। अब अगर हम बात करें कि container की प्राइस क्या होती है, तो यहाँ पे अगर हम यूज्ड container की बात करें, कार्गो वर्दी container की, यानी जिसपे आप कार्गो आराम से मूव कर सकते हैं, डैमेज नहीं होता। तो बीस फीट container की एवरेज प्राइस यहाँ पे U S D fourteen hundred से लेके U S D eighteen hundred तक होती है मार्केट पे। मैं अभी करंट की बात कर रहा हूँ। इसके अलावा अगर चालीस फीट container की बात करें तो उसकी एवरेज जो प्राइस है वो U S D sixteen hundred से लेके U S D twenty two hundred तक होती है। अब ये मैं नॉर्मल जी पी container की बात कर रहा हूँ। इसमें अगर आप स्पेशल container में जाएंगे, जैसे रिफर container हो गया, ओपन टॉप हो गया, फ्लैट रैक हो गया, उनकी प्राइस अलग होती है, लेकिन वो कॉमन यूज नहीं होते, केवल स्पेशल जो कंपनियां container प्रोवाइड करती हैं वही यूज करती हैं। अब अगर हम न्यू container की बात करें तो बीस फीट का रेट यहाँ पे twenty seven hundred से लेके थर्टी टू हंड्रेड तक हो सकता है। और अगर चालीस फीट न्यू container की बात करें तो यहाँ पे आपकी जो एवरेज प्राइस है वो थर्टी सिक्स हंड्रेड U S D से लेके फोर्टी फाइव हंड्रेड U S D तक यहाँ पे न्यू container का रेट होता है। अब अगर हम प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे आपको container अगर आप लीज पे देते हैं, रेंट पे देते हैं, तो आपको पर container यहाँ पे सेवेंटी फाइव डॉलर से लेके तीन सौ डॉलर तक आपको as a rent, as a leasing charge आपको मिल जाता है। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी कैपेसिटी कितनी है बार्गेन करने की, आपका नेटवर्क कैसा है, कितने आपके कांटेक्ट में फ्रेट फॉरवर्डर और शिपिंग लाइन है, इसके ऊपर डिपेंड करता है। अब अगर हम लिमिटेशन की बात करें तो यहाँ पे इस बिजनेस का कुछ लिमिटेशन है, जैसे सीजनल डिमांड ज्यादा होती है container की, तो बाकी टाइम आपका container रखा रह जा सकता है, और आप जब container रखते हैं तो वहां पे आपको स्टोरेज चार्ज पे करना पड़ता है यार्ड को, तो एक ये नुकसान होता है। दूसरा, अभी अगर हम दो हज़ार चौबीस की बात करें तो यहाँ पे हाई कंपटीशन है, क्योंकि ये दो हज़ार इक्कीस बाईस के टाइम पे container के रेट बहुत हाई हो गए थे, बहुत सारे लोगों ने इस बिजनेस पे इन्वेस्ट किया, इस बिजनेस को करने लगे, उसके बाद अचानक से रेट गिरा और ये पूरा सेचुरेट हो गया है मार्केट, तो उतना लिक्रेटिव मार्केट नहीं रहा। तीसरा, यहाँ पे मेंटेनेंस और रिपेयर का कॉस्ट बहुत ज्यादा होता है। अगर जब आप container को मूव करते हैं तो आपको कई बार container आपका डैमेज हो जाता है तो उसको रिपेयर कराना पड़ता है। और अगर आप किसी ऐसी कंट्री में container भेज रहे हैं जो एक्सपेंसिव है, जैसे एग्जाम्पल के लिए अगर हम सिंगापुर ले लेते हैं तो यहाँ पे container को स्टोर करना और उसको रिपेयर कराना बहुत ही महंगा है। लेकिन वहीं पे अगर आप किसी ऐसी कंट्री पे आपका container रखा है जैसे मलेशिया हो गया, तो यहाँ पे कंपेयर टू सिंगापुर काफी सस्ता होता है रिपेयर एंड स्टोरेज कॉस्ट। कई कंट्री पे तो स्टोरेज का कॉस्ट भी आपको नहीं लगता, यार्ड आपको फ्री सर्विस दे देता है, वो आपसे एज हैंडलिंग में आपसे चार्ज करता है। अब अगर हम पॉजिटिव साइड की बात करें तो अभी भी काफी पोटेंशियल है, क्योंकि मार्केट जो है ग्लोबल मार्केट काफी ज्यादा ग्रोइंग है, पूरे दुनिया में लॉजिस्टिक काफी ज्यादा बढ़ रहा है, तो ई कॉमर्स की वजह से या सप्लाई की वजह से तो उस पर container की जरूरत होती है, क्योंकि सारे जो कार्गो हैं ऑलमोस्ट container से ही मूव होते हैं और कंस्ट्रक्शन का भी काम पूरे दुनिया में काफी तेजी से बढ़ रहा है, तो सभी लोगों की container की रिक्वायरमेंट है, तो अपॉर्चुनिटी तो है, बट ये टोटली डिपेंड करता है आपके नेटवर्क के ऊपर कि आपका नेटवर्क कितना अच्छा है, आपके कनेक्शन कैसे हैं, आपकी मार्केटिंग की कैपेबिलिटी क्या है, उसके ऊपर आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं और अर्न कर सकते हैं। लेकिन अगर आप बिल्कुल नए हैं तो आपके लिए सुटेबल नहीं होगा कि आप सीधे container खरीदिए और आपको मंथली इतना रेंट आने लगे, ऐसा नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे चैलेंजेज होते हैं, बहुत सारी प्रॉब्लम आती हैं। कई बार container आपका ऐसे कंट्री पे चला गया जहाँ से एक्सपोर्ट नहीं हो रहा या आपको कोई लीज या रेंट में लेने वाले नहीं मिल रहे हैं। अब यहाँ पे कुछ ऑनलाइन प्लेटफॉर्म भी होते हैं जिसपे आप अपने container को रजिस्टर करके उनके माध्यम से आप बाइंग और सेलिंग कर सकते हैं, जैसे कंटेनर एक्सचेंज हो गए, इस प्रकार के कई प्लेटफॉर्म है, तो आप उनको भी यूज कर सकते हैं। बट उसके लिए वो अपना सर्विस चार्ज आपसे लेते हैं, तो वो इनिशियल स्टेज में आपके लिए हो सकता है कॉस्टली हो जाए। हो अब आपको container का बिजनेस मॉडल समझ में आ गया होगा। फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो इंफॉर्मेटिव लगी हो तो शेयर करें, एंड मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।